Hello everyone, welcome to my YouTube channel. पिछले कई दिनों से लगातार कई सब्सक्राइबर के कमेंट आ रहे हैं कि सर MSc Chemistry एक private college से कर रहा हूं या MSc Chemistry एक बहुत ही एवरेज college है वहां से कर रहा हूं, तो क्या मेरे लिए आगे भी उतनी ही ग्रोथ अपॉर्चुनिटी है जो कि उन स्टूडेंट के लिए है जो MSc Chemistry top premium institute से कर रहे हैं। कई सारे व्यूअर्स लगातार ये कमेंट कर रहे हैं और मैं समझ सकता हूं जब आप MSc Chemistry करते हैं एक ऐसे college से जो कि इतना बड़ा नहीं है, उसकी रेपुटेशन इतनी बड़ी नहीं है, तो हमारे मन में एक फियर आता है कि जब हम MSc Chemistry पास आउट हो जाएंगे तो क्या हमारे लिए भी उतनी ही ग्रोथ अपॉर्चुनिटी रहेगी जो कि उन स्टूडेंट के लिए है जो कि टॉप प्रीमियम इंस्टीट्यूट से MSc Chemistry कर रहे हैं। देखिए, आज के इस वीडियो में आपको समझाने की कोशिश करूंगा, कुछ फैक्ट के आधार पर हम बात करेंगे जिससे आप अच्छे से समझ पाएंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें तो देखिए फ्रेंड्स, जो student MSc Chemistry top premium institute से कर रहे हैं और आप MSc Chemistry अगर एक एवरेज college से या किसी private university से कर रहे हैं तो देखिए आप में और उनमें कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। जो एक इम्पॉर्टेंट डिफरेंस मुझे लगता है वो ये है कि जब बीएससी केमिस्ट्री करने के बाद आप आगे अपने कैरियर की प्लानिंग कर रहे थे उस समय आप इतना ज़्यादा फोकस नहीं थे कि मुझे आगे करना क्या है। होता क्या है कि बीएससी केमिस्ट्री करने के बाद आप सभी जानते हैं बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट कैरियर ऑप्शंस हमारे सामने होते हैं। बैंक की प्रिपरेशन करें, एसएससी की प्रिपरेशन करें या फिर कोई और गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन करें, कई सारे कैरियर ऑप्शंस होते हैं जो कि बीएससी केमिस्ट्री के बाद हमारे सामने होते हैं। या फिर कई स्टूडेंट सोचते हैं कि एमबीए की प्रिपरेशन करूं तो, तो कई बार जब इतने सारे ऑप्शंस हमारे सामने होते हैं और हम अगर उन ऑप्शंस में सफल नहीं हो पाते हैं और फिर हम ये डिसाइड करते हैं कि चलिए अब हम आगे चलकर MSc Chemistry करेंगे, तो उस समय जाहिर सी बात है कि केमिस्ट्री पर आपका इतना ज़्यादा फोकस होता नहीं है और उस वजह से आप जो टॉप यूनिवर्सिटीज़ हैं, इसके अलावा जितने जो प्रीमियम इंस्टीट्यूट हैं उन सबका एंट्रेंस एग्जाम क्लियर नहीं कर पाते हो या आप आईआईटी जैम जो है वो नहीं क्लियर कर पाते हो, इस वजह से आप आईआईटी से एमएससी नहीं कर पाते। तो ऐसे तमाम रीजंस होते हैं जिस वजह से आपको अच्छी यूनिवर्सिटी या आईआईटी MSc Chemistry के लिए नहीं मिल पाते। वहीं ऐसे स्टूडेंट जो कि बीएससी केमिस्ट्री से ही जिनका एक ही फोकस होता है कि आगे चलकर MSc Chemistry ही करना है, तो वो अच्छे से अपनी प्रिपरेशन करते हैं जिस वजह से टॉप यूनिवर्सिटीज़ के एंट्रेंस एग्जाम को वो क्लियर कर लेते हैं। अब अगर आप एक MSc Chemistry कर रहे हैं एक private university या किसी भी ऐसे college से जो इतना प्रेस्टिजियस नहीं है, तो आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपके लिए भी उतनी ही ग्रोथ अपॉर्चुनिटी रहेगी जो कि उस स्टूडेंट के लिए है जो MSc Chemistry आईआईटी से या किसी टॉप यूनिवर्सिटी से कर रहा है। देखिए, अगर कोई भी गवर्नमेंट जॉब का एग्जाम निकलता है जिसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मांगा है MSc Chemistry, तो क्या कोई उस स्टूडेंट को रोकेगा उस एग्जाम में पार्टिसिपेट करने से जिसने MSc Chemistry एक private university से की है? जवाब होगा बिल्कुल नहीं।
दोनों ही स्टूडेंट, एक स्टूडेंट जो आईआईटी से MSc Chemistry कर रहा है, एक स्टूडेंट जो एक private university या एवरेज college से MSc Chemistry कर रहा है, दोनों के लिए इक्वल अपॉर्चुनिटी है उस एग्जाम में पार्टिसिपेट करने की और उस एग्जाम को क्रैक करने की। देखिए, MSc Chemistry के बाद CSIR NET chemical science का एग्जाम होता है, जिसको क्लियर करने के बाद आप टॉप इंस्टीट्यूट से पीएचडी कर सकते हो विथ फेलोशिप। तो क्या उस स्टूडेंट को कोई उस एग्जाम में पार्टिसिपेट करने से रोकेगा जो कि MSc Chemistry कर रहा है एक private university या किसी भी एवरेज college से? जवाब होगा बिल्कुल नहीं। आप भी उस एग्जाम में बैठने के लिए उतने ही हकदार हो जितने कि एक MSc Chemistry जो टॉप college या आईआईटी से कर रहा है। वहाँ पर कोई भी पार्शियलिटी नहीं होती है, कोई आपसे ये नहीं पूछेगा कि आपने MSc Chemistry private university से की है तो आप इस एग्जाम में नहीं बैठ सकते। देखिए, फ़र्क सिर्फ इस बात का होता है कि आप एक एवरेज college या private university में पढ़ने के बाद भी अपने Chemistry के पैशन को कितना डेवलप कर पाते हैं और Chemistry पर अपनी कितनी स्ट्रॉन्ग कमांड या स्ट्रॉन्ग पकड़ आप रखते हैं जिससे कि ऐसे एग्जाम्स को आप क्रैक कर पाएँ। होता क्या है कि कई बार जब हम एक बहुत ही एवरेज college या private university से MSc Chemistry करते हैं तो एक तो हमारे मन में ये जो है वो ऐसी फीलिंग्स आने लग जाती है कि हम तो आगे ग्रोथ कर नहीं पाएंगे, हमारा आगे कुछ नहीं होगा। इस वजह से कहीं ना कहीं हम डीमोटिवेट हो जाते हैं। वहीं जो student MSc Chemistry top institute से करते हैं उनको क्या होता है कि वहाँ पर एक एटमॉस्फेयर मिलता है, वहाँ पर उनके जो प्रोफेसर्स होते हैं वो काफ़ी बड़े-बड़े प्रोफेसर्स, रिनोड प्रोफेसर्स होते हैं जिनको देश विदेश में जाना जाता है, अच्छे-अच्छे रिसर्च पेपर वो पब्लिश करते हैं, तो उस वजह से उनका कॉन्फिडेंस थोड़ा सा हाई होता है। लेकिन मैं सभी स्टूडेंट को कहना चाहूँगा जो अभी private university या किसी एवरेज college से MSc Chemistry कर रहे हैं, आपको भी बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। इंफ्रास्ट्रक्चर की जो कमी है उसको आप अपने ऊपर हावी मत होने दीजिए। आज के समय में इतने ज़्यादा रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, यूट्यूब पर इतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है कि एक एवरेज university या एवरेज college से जो MSc Chemistry कर रहा है स्टूडेंट, उसको भी सारी इन्फॉर्मेशन इजीली अवेलेबल हो जाती है। तो कहीं पर भी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपके लिए ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ इक्वल हैं। बस एक कॉन्फिडेंस आपको रखना है और Chemistry लगातार पढ़ते रहनी है। यहाँ पर क्या होगा कि आप अगर एक एवरेज college या private university से MSc Chemistry कर रहे हैं, हो सकता है कि आपका वहाँ पर सिलेबस टाइम पर कंप्लीट नहीं हो, हो सकता है कि आपकी जो थ्योरी क्लासेज हैं उनमें बच्चे ही ना आते हों, हो सकता है आपके प्रैक्टिकल अच्छे से ना होते हों, लेकिन इन सबको आपको अपने ऐसा नहीं सोचना है कि इन सब की वजह से मेरी स्टडी को मैं खुद हैम्पर करूं। आपको नया-नया तरीके ढूंढने हैं कि कैसे मैं स्टडी कर सकता हूं, कैसे मैं अपने आप को बेहतर कर सकता हूं। देखिए, रिसोर्सेज की कमी नहीं है, मैं ये नहीं मानता हूं कि आज के समय में कोई भी स्टूडेंट ये कहेगा कि रिसोर्सेज की कमी है। सभी के मोबाइल में जो है वो फोर जी ये डेटा है, इसकी वजह से आप इजीली एक्सेस कर सकते हो कई सारी उन चीज़ों को जो आज से आठ दस साल पहले इजीली अवेलेबल नहीं होती थी। तो यही पॉइंट मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ कि आपको लगातार Chemistry पढ़ते रहना है। हो सकता है जब आपने MSc Chemistry में एडमिशन लिया था उस समय ड्यू टू वेरियस रीजंस आपने इतने अच्छे से प्रिपरेशन नहीं की जिसकी वजह से आपका टॉप यूनिवर्सिटी या टॉप college में नहीं हो पाया। लेकिन अब अगर आप चाहते हैं उन स्टूडेंट से कम्पीट करना जो टॉप यूनिवर्सिटी, टॉप आईआईटी से MSc Chemistry कर रहे हैं, तो आपको लगातार अपने आप को इम्प्रूव करते रहना होगा। लगातार Chemistry पर आपको अपनी कमांड और ग्रिप जो है वो मजबूत बनानी होगी। तो देखिए, मैंने गवर्नमेंट जॉब का एग्जाम्पल ले लिया, C S I R NET chemical science का एग्जाम्पल ले लिया। अब अगर हम बात करते हैं कि MSc Chemistry के बाद जो है वो jobs अपॉर्चुनिटी की, जो private jobs होती है उसकी, तो देखिए यहाँ पर भी कहीं कोई आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। इवन यहाँ पर मैं एक ये भी कहना चाहूँगा कि यहाँ ज़्यादा घबराने की ज़रूरत उन स्टूडेंट को है जो कि टॉप कॉलेजेस से MSc Chemistry कर रहे हैं। आप सभी जानते हैं कि MSc Chemistry करने के बाद जो एवरेज पैकेज है, स्टार्टिंग सैलरी जो होती है वो इतनी ज़्यादा नहीं है। अभी अगर मैं करंटली बात करूं तो 15,000 से लेकर 25,000 तक per month starting salary offer हो रही है। तो कई बार जो टॉप कॉलेजेस से MSc Chemistry करते हैं उन्हें इतना ज़्यादा हर्ट हो जाता है कि इतनी मेहनत करने के बाद हम वहाँ तक पहुँचे और अब स्टार्टिंग सैलरी इतनी कम मिल रही है। तो कहीं ना कहीं मैं इस बात को हमेशा कहता हूं कि MSc Chemistry के बाद सैलरी जो है वो बढ़नी चाहिए स्टूडेंट की, क्योंकि हम अपने कैरियर के फाइव प्रीसियस ईयर लगा देते हैं MSc Chemistry करने में। बट देखिए, ये न मेरे और आपके हाथ में नहीं है, इंडस्ट्री का जो स्टैंडर्ड है वो धीरे धीरे अब बढ़ रहा है, लेकिन अभी भी जो सैलरी है वो बिलो पार है। तो कई बार क्या होता है कि जो टॉप यूनिवर्सिटी से MSc Chemistry करते हैं उन्हें तो इतनी कम सैलरी में ज्वाइन करना उनके लिए काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट होता है, लेकिन वहीं पर जो private university या एवरेज college से जो बच्चा पास आउट होता है उसे एक बार ऐसा लगता है कि चलो जॉब तो मिल रही है, वो जॉब ज्वाइन कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक ये प्लस पॉइंट हो जाता है, क्योंकि इनिशियल वन टू ईयर का अगर आपको एक्सपीरियंस हो गया तो उसके बाद जो जॉब और ग्रोथ की जो अपॉर्चुनिटी है वो काफ़ी ज़्यादा ओपन हो जाती है, क्योंकि एक्सपीरियंस कैंडिडेट के लिए लगातार अपॉर्चुनिटी आती रहती है। तो प्राइवेट जॉब में भी कहीं पर आपको कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं आएगा कि आपने एक private university या एवरेज college से किया है तो कोई आपकी ग्रोथ को आपसे छीन लेगा। सिर्फ और सिर्फ एक बात है जिस पर मैं हमेशा फोकस करता हूं कि आपको अपनी स्किल को एनहेंस करते रहना है। Chemistry पर जितनी अच्छी कमांड होगी आपकी, आप उतना ही आगे जाओगे, यही मैं कहना चाहता हूं। तो आपके मन से जो फियर था कि मैं एक private university से MSc Chemistry कर रहा हूं तो मेरे लिए ग्रोथ की क्या अपॉर्चुनिटी होगी, तो वो अब ख़त्म हुआ होगा ऐसा मैं मानता हूं, क्योंकि कहीं पर भी कोई आपको रोकेगा नहीं। आप में पोटेंशियल होना चाहिए, आप में Chemistry की उतनी अगर ग्रिप है, कमांड है, आपने अपनी Chemistry स्किल्स को, Chemistry सब्जेक्ट को स्ट्रॉन्ग किया है, तो आप डेफिनेटली आपकी जो सक्सेस है उसको कोई नहीं रोक सकता। साथ ही साथ मैं आपके साथ हमेशा हूँ। मैं हमेशा ये चाहता हूँ कि MSc Chemistry और बीएससी Chemistry कर रहे स्टूडेंट को लगातार नई नई इन्फॉर्मेशन अपने वीडियोस के माध्यम से देता रहूँ, जिससे ऐसे स्टूडेंट जिन्हें वो इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं मिल पा रहा है जो टॉप कॉलेजेस में होता है, वो मेरे वीडियोस के थ्रू इन्फॉर्मेशन लेते रहें, जिससे उनकी लाइफ में कुछ वैल्यू ऐड होती रहे। तो मेरा यही मकसद है एंड I am sure आप सभी के लिए ये वीडियो हेल्पफुल और इन्फॉर्मेटिव रहे। साथ ही साथ आपको ये भी बता दूं कि जब मैं भी MSc Chemistry कर रहा था तो उस समय मेरी भी इच्छा थी कि MSc Chemistry के लिए मेरा एडमिशन जो यूनिवर्सिटी का डिपार्टमेंट होता है उसमें हो, लेकिन एंट्रेंस एग्ज़ाम क्लियर नहीं हो पाया, इस वजह से मेरा सिलेक्शन वहाँ नहीं हुआ। मेरे कई फ्रेंड्स थे जिनका सिलेक्शन वहाँ पर हुआ और मैंने एक दूसरा जो college था जो उसी यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड था वहाँ पर एडमिशन लिया। कई बार मन में ये आता था कि हम उस बड़े जो यूनिवर्सिटी का डिपार्टमेंट है वहाँ से नहीं पढ़ रहे हैं, लेकिन देखिए इन द एंड सबने अपनी अपनी जिसमें जितना पोटेंशियल था उसके हिसाब से सबने ग्रोथ और सक्सेस हासिल की है। तो आपको भी यही कहना चाहूँगा कि आपकी ग्रोथ और सक्सेस सिर्फ और सिर्फ आपके हाथ में है। आप जितनी अपनी स्किल्स को, अपनी Chemistry को स्ट्रॉन्ग रखेंगे, आपकी सक्सेस और आपकी ग्रोथ उतनी ही ज़्यादा होगी। Thank you for watching this video.